हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कच्चे चावल का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता, क्योंकि इसे हम बनाएंगे बहुत कम तेल में। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा कप चावल। कोई सा भी चावल आप यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके घर में पड़ा हो। इसे आपको दो से तीन घंटे के लिए भिगोकर छोड़ देना है ताकि चावल अच्छे से फूल जाए। अगर सुबह ये नाश्ता बना रहे हैं तो रात को ही भिगोकर छोड़ दीजिएगा। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने चावल को भिगो रखा है और ये बहुत अच्छे से फूल गया है। कम से कम दो घंटे तीन घंटे ज़रूर भिगोइएगा, तभी ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे अब मैंने मिक्सी का जार ले लिया है जिसके अंदर मैं ये चावल पीसने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं सारा जो चावल है वो इस मिक्सी के जार में डाल देती हूँ। साथ ही मैं आधा कप पानी इसमें डाल रही हूँ क्योंकि इसे मुझे पीसना है बिल्कुल बारीक, दानेदार नहीं होना चाहिए, एकदम चिकना पेस्ट हमें तैयार करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम बारीक पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है, थोड़ा पतला ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह से हाथ में जब लेके चेक करेंगे ना तो ये चिकना होना चाहिए, दाने नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे इसे मैंने बाउल में शिफ्ट कर लिया है। अब इसके अंदर मुझे सूजी डालनी है। मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप सूजी ऐड कर रही हूँ, मोटी बारीक कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ी सूजी आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, मैंने कम वन फोर्थ यूज़ की है, आप हाफ कप सूजी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो नाश्ता जो है तब भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे मैंने सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसे मैं ढक के छोड़ दूँगी, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन रखा है जिसमें मैंने एक टेबलस्पून तेल डाला है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए इसके अंदर हाफ टी स्पून मैं मस्टर्ड सीड्स डाल रही हूँ, यानी सरसों के बीज डाल रही हूँ। यहाँ पे जो बीज हैं इन्हें क्रैकल होने देंगे, चटकने देंगे, एक मिनट मुश्किल से लगेगा। साथ ही मैंने थोड़ी सी हींग डाल दी है, इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और डाइजेस्ट भी जल्दी होता है। तो हींग बहुत ही अच्छी होती है पेट के लिए अगर आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है। यहाँ पे थोड़ा सा कड़ी पत्ता मैंने डाल दिया है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया था, और इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार तड़का तैयार हो गया है। गैस बंद कर देते हैं और इस तड़के को इस बैटर में डाल देते हैं। इस तड़के से इस नाश्ते में साउथ इंडियन फ्लेवर आता है, जैसे आप इडली खाते हैं, डोसा खाते हैं, वैसा टेस्ट आपको इस नाश्ते में आएगा। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और यहाँ पे जो बैटर है वो हमारा पहले से थिक हो गया है क्योंकि सूजी ने पानी अब्सॉर्ब कर लिया है। तो यहाँ पे ये देखिए कंसिस्टेंसी इसकी कैसी है, काफ़ी गाढ़ी है।
अब इसके अंदर मैं कुछ चीज़ें और डालूंगी। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक प्याज बारीक कटी हुई। अगर और कोई सब्ज़ी आप डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, जैसे गाजर, शिमला मिर्च। पर यहाँ पे मैंने सिर्फ प्याज और हरी मिर्च का यूज़ किया है, तब भी ये बहुत अच्छी लगती है। अगर कुछ भी नहीं है सब्ज़ी तो सिर्फ प्याज और हरी मिर्च से भी बना सकते हैं। हाफ टी स्पून के करीब मैंने इसमें लाल मिर्च डाल दी है। नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ ही एक टीस्पून चाट मसाला ऐड कर देंगे। इससे ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और मैंने बहुत कम मसालों का यूज़ किया है तो इसलिए बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच मैं इसमें दही ऐड कर रही हूँ। इससे जो नाश्ता है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है। वन फोर टी स्पून मैंने इसमें खाने वाला सोडा डाला है और दो चम्मच पानी डाला है। और यहाँ पे हम कंसिस्टेंसी चेक कर लेंगे। यहाँ पे हमें मीडियम कंसिस्टेंसी चाहिए, पानी थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पे बैटर रेडी है। अब एक तड़का पैन लेंगे, इसमें हल्का सा तेल डालेंगे। इस तरह से तेल को फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं होती है, बिल्कुल हल्का सा तेल आपको डालना है। अब दो से तीन चम्मच बैटर को आपको इसमें डाल देना है। तो बहुत ज़्यादा बैटर नहीं डालेंगे, दो से तीन चम्मच भर के मैंने बैटर डाल दिया है। और अब इसे मैं ढक के पकाऊंगी एक से दो मिनट के लिए। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था, मैंने टोटल तीन चम्मच यहाँ पे बैटर डाला है। इसे मैं ढक देती हूँ, गैस को एकदम लो पे कर देंगे और एक मिनट के लिए इसे पका लेंगे। एक से दो मिनट में ही ये देखिए किस तरह से ये पक गया है और फूल जाता है, क्योंकि सोडा डाला है इसके अंदर तो अंदर से फूल जाता है, बहुत ही बढ़िया लगता है फूला फूला नाश्ता। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आ गया है। दूसरी साइड से भी एक मिनट के लिए पका लेंगे, चेक कर लेंगे दूसरी साइड से कलर चेंज हुआ है या नहीं, अच्छे से पका है या नहीं। तो दूसरी साइड से भी बहुत अच्छे से पक चुका है और काफ़ी फूला फूला नाश्ता हमारा तैयार हुआ है। इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ता है। तो इस तरह का तड़का पैन हर किसी के घर में होता है, अगर नहीं है तो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे आप बना सकते हैं। तो फिर से मैंने हल्का सा तेल डाला है और इसके अंदर मैं तीन चम्मच बैटर डाल रही हूँ और इसे मैं लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए पका लूँगी। एक से डेढ़ मिनट में ही इसका जो कलर है नीचे से चेंज हो जाता है, ये पक जाता है बहुत अच्छे से। अब मैं इसे पलट देती हूँ। ये देखिए नीचे से बहुत अच्छे से सिक चुका है। सेम इसी तरीके से एक से डेढ़ मिनट तक आपको दूसरी साइड से भी पकाना है। हल्का सा ऑयल लगा सकते हैं, लगाना चाहते हैं, नहीं भी लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि ये नॉन स्टिक होता है। तो इस तरह से एक मिनट के लिए मैंने इसे पका लिया है और हमारा दूसरा नाश्ता भी तैयार हो गया है। ये देखिए कितना बढ़िया फूला फूला नाश्ता तैयार हुआ है। अब मैं आपको बताती हूँ, अगर आपके पास तड़का पैन नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं।
तो यहाँ पे मैंने वही पैन लिया जिसमें मैंने तड़का तैयार किया था और इसमें मैंने हल्का सा तेल डाला है। नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, अगर बिल्कुल भी तेल नहीं लगाना चाहते। तो अब मैं इसके अंदर इस तरह से एक करछी बैटर डाल दूँगी भर के, और इसे आप बड़ा भी बना सकते हैं। वैसे मैं आपको छोटा ही बना के दिखा रही हूँ। इस तरह से फैला देंगे। एक करछी डाला है, आप चाहे तो दो करछी भी डाल के थोड़ा बड़ा बना सकते हैं। तो इसे मैं एक मिनट के लिए पका लूँगी। इसे ढक के भी पका सकते हैं अगर ढकना चाहे तो। ये क्या होता है, फूल जाता है बहुत अच्छे से सोडा डालने की वजह से। और एक से दो मिनट जैसे हमने पहले नाश्ता तैयार किया था ना पलट पलट के, बिल्कुल वैसे ही आपको दोनों साइड से इसे अच्छे से सेक लेना है। बहुत ही लाजवाब नाश्ता तैयार होता है। तो यहाँ पे मैंने दोनों तरीके आपको दिखा दिए किस तरह से मैंने तैयार किया। तड़का पैन है तो इस तरह से हो जाएगा और नहीं है तो आप पैन में इस तरह से बना सकते हैं। टेस्ट आपका दोनों में ही सेम आएगा। बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफी नाश्ता हमारा तैयार होता है। ये देखिए बहुत गर्म है, मेरा हाथ चल रहा है। एकदम लाजवाब नाश्ता, कम तेल का नाश्ता, कोई तला हुआ कुछ खाने की ज़रूरत नहीं है। इतना लाजवाब टेस्ट आता है ना कि साउथ इंडियन ऐसा लगेगा आपको साउथ इंडियन recipe खा रहे हैं, इतना मज़ेदार लगता है। एकदम नरम मुलायम और बहुत ही ज़्यादा फूला फूला नाश्ता। मैं इसे भी आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना लाजवाब बना है। ये देखिए अंदर से बहुत अच्छे से पका है और बहुत ज़्यादा फूला फूला नाश्ता बना है। तो जब इसे आप खाएंगे ना तो आपको पता चलेगा कि वाकई कितना लाजवाब है। इसे मैं केचप के साथ खा रही हूँ। इसको आप नारियल की चटनी के साथ, मूंगफली की चटनी के साथ कैसे भी खा सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं। तो मैं तो इसे केचप के साथ खा रही हूँ, तब भी बहुत लाजवाब लग रहा है। तो एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें, गारंटी है आपको पसंद आएगी। अगर इस recipe को आप ट्राई करते हैं तो इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपको ये नाश्ता पसंद आया या नहीं, कैसा था। मुझे और मेरी फैमिली को तो ये बहुत पसंद आया। जैसे ही मैंने बनाया सारा सफ़ा चट हो गया। आप लिख के ज़रूर बताएं, क्योंकि आप लोग कमेंट करते नहीं हैं और मुझे पता ही नहीं चलता कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।